नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सपना शाह। एक नजर हेडलाइंस पर। मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma ने जोधपुर में एम्स के चौथे दीक्षांत समारोह में की शिरकत। कहा, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में चिकित्सा मानकों में बेहतर काम हुआ। मुख्यमंत्री ने संशोधित पार्वती काली सिंध चंबल लिंक परियोजना ईआरसीपी के एमओयू पर उच्चतम न्यायालय के निर्णय का किया स्वागत। कहा, प्रदेश के किसानों की बढ़ेगी आय और खुशहाली। पूर्व उप प्रधानमंत्री श्री लाल कृष्ण आडवाणी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न की घोषणा। मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma आज जोधपुर दौरे पर रहे। मुख्यमंत्री ने जोधपुर के एम्स परिसर में एम्स के चौथे दीक्षांत समारोह में शिरकत की। इस अवसर पर श्री शर्मा ने समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि प्रदेश के लिए आज अच्छा दिन है। प्रदेश को कई सौगातें देने का काम किया गया है। उन्होंने कहा, कोरोना में संसाधनों की कमी के बावजूद प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री श्री मनसुख मांडविया ने चुनौती को अवसर में बदलने का काम किया। देश भर में बेहतर व्यवस्था हुई। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में चिकित्सा मानकों में बेहतर काम हुआ है।
प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश में चिकित्सा मानकों में बेहतर हुआ है। यही नहीं मित्र, हर क्षेत्र में, क्योंकि 2014 से पहले अगर हम बात करें तो देश में 381 मेडिकल कॉलेज थे और आज 706 मेडिकल कॉलेज हैं। एमबीबीएस सीटों की संख्या 54,348 थी, तो आज बढ़कर के 1,09,000 से ज्यादा हो गई। ये देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व को। आज हम अगर हम बात करते हैं तीन आठ सौ चौंतीस लोगों की आबादी पर एक डॉक्टर उपलब्ध है। उच्च शिक्षा संस्थानों की संख्या में तेजी से बढ़ोतरी हुई। पहले हम देखते थे 2000, 2500, 3000 की संख्या पर एक डॉक्टर उपलब्ध होता था, लेकिन 2014 के बाद देश में जो स्वास्थ्य विभाग के क्षेत्र में जो परिवर्तन हुआ है, माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आपको देखने को मिल रहा है।
इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने प्रदेश में विभिन्न स्वास्थ्य परियोजनाओं और सुविधाओं संबंधी विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया।
मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने संशोधित पार्वती काली सिंध चंबल लिंक परियोजना ईआरसीपी के एमओयू पर उच्चतम न्यायालय के निर्णय का स्वागत करते हुए प्रसन्नता व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि उच्चतम न्यायालय के निर्णय से बहुप्रतीक्षित ईआरसीपी का मार्ग प्रशस्त हुआ है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की दूरगामी सोच से फलीभूत हुए इस एमओयू से दोनों ही प्रदेशों को लाभ होगा, जिसका सीधा फायदा राजस्थान और मध्य प्रदेश के किसानों को होगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस परियोजना के मूर्त रूप लेने के बाद पूर्वी राजस्थान के तेरह जिलों में पेयजल उपलब्ध हो सकेगा और सिंचित क्षेत्र में वृद्धि होने से फसल उत्पादन, किसानों की आय और खुशहाली बढ़ेगी। आपको बता दें कि उच्चतम न्यायालय ने राजस्थान सरकार, मध्य प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार के मध्य संशोधित पार्वती कालीसिंध चंबल लिंक परियोजना ईआरसीपी के लिए हुए एमओयू पर मुहर लगा दी है। इससे बहुप्रतीक्षित ईआरसीपी का मार्ग प्रशस्त हुआ है। उच्चतम न्यायालय ने मध्य प्रदेश द्वारा ईआरसीपी के संबंध में दायर याचिका इस आधार पर निस्तारित कर दी कि संशोधित ईआरसीपी पर त्रिपक्षीय एमओयू पर हस्ताक्षर हो चुके हैं। इस संबंध में पूर्व में राजस्थान सरकार के ईआरसीपी के प्रस्ताव को नकारते हुए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा स्वयं के हितों के संरक्षण के लिए उच्चतम न्यायालय में याचिका दर्ज की गई थी, लेकिन केंद्र, राजस्थान और मध्य प्रदेश सरकार के बीच परियोजना की संयुक्त डीपीआर बनाने के लिए नई दिल्ली में 28 जनवरी 2024 को त्रिपक्षीय एमओयू पर हस्ताक्षर हुए और दोनों राज्यों के बीच में विवाद की स्थिति समाप्त हो गई। प्रदेश के नए महाधिवक्ता श्री राजेंद्र प्रसाद होंगे। राज्यपाल श्री कलराज मिश्र ने आज महाअधिवक्ता के पद पर श्री राजेंद्र प्रसाद की नियुक्ति के लिए राज्य सरकार के प्रस्ताव का अनुमोदन किया है। मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma से केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री श्री मनसुख मांडविया ने आज शनिवार को मुख्यमंत्री निवास पर मुलाकात की। इस अवसर पर दोनों ने प्रदेश को स्वास्थ्य सूचकांकों में अग्रणी बनाने की दृष्टि से चिकित्सा व्यवस्था और स्वास्थ्य ढांचे को और अधिक सुदृढ़ बनाने पर चर्चा की। इस दौरान आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत प्रदेश में सैचुरन 100% करने के बारे में भी विस्तार से चर्चा की गई। राज्यपाल श्री कलराज मिश्र ने पूर्व उप प्रधानमंत्री श्री लाल कृष्ण आडवाणी को सर्वोच्च भारतीय नागरिक सम्मान भारत रत्न देने की घोषणा पर प्रसन्नता जताते हुए उन्हें बधाई दी है। श्री मिश्र ने कहा कि श्री आडवाणी भारतीय राजनीति के आदर्श व्यक्तित्व हैं। उन्होंने कहा कि राष्ट्र के प्रति समर्पण और त्याग के साथ शुचिता के जिन जीवन मूल्यों का प्रतिपादन श्री आडवाणी ने किया है, वे अनुकरणीय हैं। आपको बता दें कि भारत रत्न देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जिसे वर्ष उन्नीस सौ चौवन में प्रारंभ किया गया था। भारत रत्न की सिफारिश स्वयं प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्रपति को की जाती है और बिना किसी जाति, व्यवसाय, पद या लिंग के भेदभाव के सभी व्यक्ति इस सम्मान के पात्र हैं। ये पुरस्कार मानव प्रयत्न के लिए किसी भी क्षेत्र में की गई सर्वोत्कृष्ट स्तर के निष्पादन के सम्मान के रूप में दिया जाता है।
Jaipur exhibition and convention centre JEEC Jaipur में 1 फरवरी से आयोजित हो रहा इंडिया स्टोन मार्ट 2024 देशी विदेशी उद्यमियों को खूब लुभा रहा है। राजस्थान औद्योगिक विकास एवं विनियोजन निगम limited RIICO, centre for development of stone CDOS द्वारा federation of Indian chambers of commerce and industry FICCI के सहयोग से इस एग्जीबिशन का आयोजन किया जा रहा है। राजस्थान को खनिज पत्थर की विविधता और विपुलता का गौरव हासिल है। यह राज्य खनिज पत्थर के निर्यात में भी अग्रणी है। अपनी ऐतिहासिक और सांस्कृतिक विविधता के लिए विश्व स्तर पर अपनी विशिष्ट पहचान रखने वाला राजस्थान अब पर्यटन के साथ साथ व्यापारिक महत्व के लिए भी विदेशियों को लुभा रहा है। इंडियन स्टोन मार्ट के इस बारहवें संस्करण में ऐसी ही बानगी देखने को मिल रही है, जहां विश्व के कई प्रमुख देशों के पत्थर उद्योग की नामी कंपनियां, कंपनी समूह, स्टोन इंडस्ट्रीज एसोसिएशंस के प्रतिनिधि और खरीदार अपने उत्पादों की मार्केटिंग प्रदर्शित करने या व्यापारिक पूछताछ के लिए सात समंदर पार स्टोन मार्ट पहुंच रहे हैं।
All right. And how come you got to know about the Stone Mart 24?
Uh, actually, we have a friend who is part the organizer of the of the Stone Mart. And that's how we knew. That's how we knew. He, he invited us.
Through friend, you got to know.
Yeah, yeah.
And how do you think Jaipur or Rajasthan is the potential market for your machine?
I think the potential is quite big. Quite big. Uh, there's still a lot of room. Uh, we already have Indian partners who bring the machinery to Uzbekistan, which is good.
And are you also planning to buy some stones, Rajasthani stones, and take back to your country?
Um, yeah, they would they would be interested in buying the stones.
And what brings you here? How do you, how do you get to know about Stone Mart 2024?
Stone Mart is many years that we are participating. It's not the first time that we are coming, and it's like that is 18 years that we are in this market. We are a seller. We are exporting to India.
And why do you choose Jaipur to showcase?
Jaipur is a historical Indian place, well known, and uh, for us is always uh, one of the most important markets anyway.
इस प्रदर्शनी में पत्थर उद्योग से संबंधित विभिन्न हितधारक जैसे उत्पादक, निर्यातक, आयातक, उपभोक्ता और खरीदार, विशेषज्ञ, प्रौद्योगिकी प्रदाता, वास्तुकार, बिल्डर, डेवलपर, कॉरपोरेट आदि कुल 411 एग्जीबिटर्स भाग ले रहे हैं। कृषि मंत्री डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने शुक्रवार को पंत कृषि भवन जयपुर में किसानों को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की पॉलिसियों का वितरण किया। इस अवसर पर उन्होंने रबी 2023-24 की मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान के राज्य स्तरीय कार्यक्रम का भी शुभारंभ किया। कृषि मंत्री ने कहा कि किसानों को बीमा के प्रति जागरूक करने के लिए पूरे प्रदेश में ग्राम पंचायत मुख्यालय पर शिविर लगाकर पॉलिसियों का वितरण 2 फरवरी से 29 फरवरी तक किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो किसान इन शिविरों में पॉलिसी प्राप्त करने से वंचित रह जाते हैं, वे अपनी फसल बीमा पॉलिसी संबंधित कृषि पर्यवेक्षक से प्राप्त कर सकेंगे। इस अवसर पर उन्होंने बताया कि बीमा कंपनियों द्वारा राज्य के सभी ग्राम पंचायत स्तर पर शिविरों का आयोजन कर लगभग 27.84 लाख कृषकों को लगभग 1.59 करोड़ पॉलिसियों का वितरण किया जाएगा।
वन एवं पर्यावरण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री संजय शर्मा ने शुक्रवार को अरण्य भवन में विभाग के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक ली। बैठक में श्री शर्मा ने निर्देश दिए कि विभाग द्वारा पिछले पांच वर्षों में कराए गए वृक्षारोपण के रिकॉर्ड की समीक्षा करने के साथ ही पौधों के जीवित होने की संपूर्ण जानकारी भी सुनिश्चित की जाए। इससे पहले श्री शर्मा ने राजस्थान प्रदूषण नियंत्रण मंडल परिसर में मंडल की भी समीक्षा बैठक ली। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि राजस्थान को देश के सर्वोच्च शुद्ध वातावरण और प्रदूषण मुक्त राज्य के रूप में स्थापित करने के लिए हर संभव प्रयास किए जाने चाहिए। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात। नमस्कार।